तो हेलो दोस्तों आज मैं लेके आई हूँ पानी पूरी की रेसिपी पूरिया नहीं पानी पूरी प्रॉपर पूरी उसका मसाला और यह वीडियो पता नहीं पहले आएगी के बाद में मैंने जो पानी पूरी बनाई है उसी के साथ ही मैं यह खाने वाली हो तो अगर आपको पूरी बनाने की रेक्नियों मेरे चैनल पे आप चेक कर सकते हो चैनल के अगर बढूंब मेस सबस्कान सब्सकाल सबसे के और बर पहले जो पानी पुरी का मसाला है में जो सब चीजों में काम आएगा वह हम बना रहे तो यहां पे मैंने एक स्पून जीरा लिया एक स्पून शाबूत धन्या लिया और एक सूखी लाल मिच को लिया इन तीनों को मैं भून रही हूँ तो कम सिंट पे इसको भ बाद दिखा रही हो कि कुछ ऐसा हुआ है थोड़ा बड़ा भी है तो चलेगा तो कुछ पीसने के बाद इतना मसाला हुआ है आप जादा भी बना सकते हो मैंने यहां पे चाट मसाला एड़ कर दिया एक स्पून और सारा मिशन मिक्स करके साइड में रख लूँगी यह सब ज चाहिए इसलिए मैं अभी अलग से एड़ कर रही हूँ ग्रीन चटनी में और दो हरी मिर्च लिये क्योंकि चटनी में अल्रेड़ी मैंने मिक्स क्या हुआ था तो आपको मैं बता दे रही हूँ अभी के लिए कि धन्या हरी मिर्ची अद्रग पुटाना और नमक से मैंने व सबसे तो यहां पर मैं इसको पूरा चान लोंगी अच्छी तरह से और जो भी उपर का मसाला बचेगा चानने के बाद उसको फेकना नहीं है बिल्कुल भी उसको भी रखना है आपको तो दोस्तो इस रेसिपी मैं मैंने जो भी यूज किया है वो मैंने होममेड यूज किया इवन पानी पूरी भी मैंने घर पे बनाए हुई है ग्रीन चटनी खटी मिटी चटनी और पानी पूरी की पूरी है सबकी रेसिपी मैंने डाल रखी है तो आप चेक आउट जरूर करना जो मैंसाला मैंने बनाया हुआ था वो अभी मैं एड कर रही हूँ और यहां पे जल देना चाहूंगी आपको कि अगर आप कभी भी पानी पुरी बनाए पानी पुरी का पानी पहले बना के रख ले कम से कम दो गंटे पहले बना के रखो ताकि सारे जो भी मसाले हम एड़ करते वो पड़े पड़े इन्हांस हो जाए तो टेस्टी लगेगी और भी पानी पुरी तो यहाँ पे लास्ट में मैंने एड़ किया हींग, आपको डालने तो डालो, मुझे पसंद है, इसलिए मैंने डाला है, तो यह हो गया हमारा पानी रड़ी, अब बनाते हैं मसाला, मसाला बनाने के लिए पहले से ही मैंने उबाल के रखे थे तीन आलू, मिडियम साइज के, गर के लिए मैं बना रही थी, इसलिए हाथों से मसल लिए, तो अभी मैंने उसमें जो ग्रीन मसाला बचा था, वही एड़ किया है, और जो मैंने मसाला बनाया था, जीरा और धनिया का, वो और फिर काला नमक आड़ किया है, यहाँ पर मैंने, तीनों को एड़ करने के तो यहां पे भी मैं वही ड्राई मसाला एड़ कर रही हूँ और काला नमक आड़ कर रही हूँ यह मीठा पानी बना रही हूँ है इस चटनी मैंने अल्रेडी बना लिए और उसकी रेसेपी मैंने शॉट वीडियो में शेर कर दिये तो वहां पे देख लेना तो बस अभी मैं पूरी आई है पूरी भी आपको मैंने बता दिये कि इसकी भी रेसेपी मैंने शेर कर दिये तो बस हमारी पानी पूरी रड़ी है आप चाहो तो फ्यास भी चोटे-चोटे कट करके उपसे डाल सकते हो धनिया भी डाल सकते हो बहुत कुछ एक्स्ट्रा कर सकते हो मैं सिंपल में आपको बता रही हो कि यह भी बहुत टेस्टी बनी थी पानी पूरी अच्छी बात तो यह है कि सारी चीजे घर पे बनी थी होम मेड पानी पूरी